हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं बाल विकास और शिक्षा शास्त्र में पहली यूनिट। इसमें अपन विभिन्न विद्वानों द्वारा कही गई परिभाषाएं और जो वैज्ञानिकों के मत हैं बाल विकास, वृद्धि और विकास के संबंध में, वो अपन फनी वेज में याद करेंगे, मजाक मजाक में याद करेंगे, ताकि आपको वो दिमाग में फिट हो जाए और आप उसको भूले नहीं और आपको रटने की बार बार जरूरत नहीं पड़े। आपको केवल थोड़ा सा ध्यान देना है, पूरा वीडियो देखना है। आप अपन फनी वेज में पूरी परिभाषाएं, वैज्ञानिकों के मत और इसके बारे में याद करेंगे तो आपको दोबारा याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पूरा वीडियो देखना। अगर आपको फिर भी याद नहीं होता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपने याद नहीं करवाया, आपने झूठ बोला, तो आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। इससे पहले अपन इसमें देख लेते हैं कौन कौन सी यूनिट है। इसमें वृद्धि और विकास की संकल्पना पहली यूनिट में है, विकास के विभिन्न आयाम और सिद्धांत, विकास को प्रभावित करने वाले तत्व विशेष रूप से परिवार और विद्यालय के संदर्भ में और अधिगम से उनका संबंध, फिर आएगा वंशक्रम, वंशक्रम और वातावरण की भूमिका। इसमें आपसे क्या-क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, इसमें आपको वृद्धि और विकास के बारे में अंतर पूछ सकता है कि चार ऑप्शन दे देगा आपसे और निम्नलिखित में से वृद्धि और विकास के बारे में कौन सा तथ्य सही नहीं है, ये अंतर वाला क्वेश्चन पूछ सकता है। आपसे सिद्धांत के बारे में पूछ सकता है कि निम्न में से ये सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है वृद्धि और विकास का। और इसके बाद आपसे शैशवावस्था की परिभाषा या मनोवैज्ञानिक का मत पूछ सकता है कि तीन से छह वर्ष के बालकों में प्राय मानसिक तीव्रता, मानसिक विकास अधिक होता है, ये किसने कहा है। तो आप ध्यान से पढ़िएगा, वीडियो जरूर पूरा देखिएगा और आपको फनी वेज में मैं आपको सारी डेफिनेशन वैज्ञानिकों के मत याद करा दूंगा, मनोवैज्ञानिकों के। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र में बाल विकास। इसके अंदर अपन सबसे पहले देखेंगे विकास और वृद्धि होती क्या है। विकास के अंतर्गत क्या आता है, बाल विकास के अंतर्गत क्या होता है कि बालक जो जब जन्म लेता है, जन्म से लेकर जब तक वो परिपक्व नहीं हो जाता उस अवस्था तक का अध्ययन बाल विकास के अंतर्गत किया जाता है। तो बाल विकास के अंतर्गत क्या आता है, बालक के जन्म से लेकर उसकी परिपक्व अवस्था तक का अध्ययन बाल विकास के अंतर्गत किया जाता है। और बाल विकास का जो सबसे पहले अध्ययन किया था वो किसने किया था, जॉन लॉक के द्वारा बाल विकास का सर्वप्रथम अध्ययन किया गया था। और आपसे पूछ ले कि बाल विकास का जनक कौन है, तो बाल विकास का जनक कौन है, स्टेनले हॉल को माना जाता है। तीन प्रकार के पॉइंट बनते हैं इसमें। बाल विकास का सर्वप्रथम अध्ययन किसके द्वारा किया गया था, तो जॉन लॉक के द्वारा बाल विकास का सबसे पहले अध्ययन किया गया था। और बाल विकास का जनक पूछ ले आपसे, तो बाल विकास का जनक है स्टेनले हॉल। जबकि बाल विकास का मनोवैज्ञानिक अध्ययन किसके द्वारा किया गया था, तो बाल विकास का मनोवैज्ञानिक अध्ययन पेस्टोलॉजी द्वारा किया गया था। ये तीन पॉइंट याद रखना। बाल विकास का सर्वप्रथम अध्ययन जॉन लॉक द्वारा किया गया था, बाल विकास का मनोवैज्ञानिक अध्ययन पेस्टोलॉजी द्वारा किया गया, और जबकि बाल विकास का जनक कौन है, स्टेनले हॉल को माना जाता है। अब अपन इसके अंतर्गत बात करते हैं स्टार्टिंग में बाल विकास के स्थान पर क्या शब्द प्रयोग में लाया जाता था? बाल अध्ययन। प्रारंभ में बाल विकास के स्थान पर बाल अध्ययन शब्द काम में लाया जाता था, लेकिन वर्तमान में बाल विकास शब्द प्रयुक्त किया जाने लगा, क्योंकि बाल अध्ययन में केवल शैशवावस्था तथा बाल्यावस्था का ही अध्ययन होता था, जबकि बाल्य बाल विकास में किशोरावस्था का भी अध्ययन किया जाता है। अब अपन देखते हैं कि अभिवृद्धि और विकास क्या है और इसके अंतर्गत इसके क्या-क्या आयाम हैं। पहले अपन देखते हैं वृद्धि क्या होती है। अभी आपको इस, इस प्रकार से समझिए कि बालक में जो सभी प्रकार के संख्यात्मक और गुणात्मक परिवर्तन, परिमाणात्मक परिवर्तन होते हैं वो अभिवृद्धि के अंतर्गत आते हैं। संख्यात्मक और परिमाणात्मक परिवर्तन जो हैं वो अभिवृद्धि के अंतर्गत आते हैं। और अभिवृद्धि की दर जो क्या होती है, प्रत्येक व्यक्ति में अलग-अलग होती है। वृद्धि जो होती है वो सामान्य शारीरिक विकास, जैसे शरीर के भागों का बढ़ना और वजनी होना, जिसका मापन और अवलोकन किया जा सकता है, इसके अंतर्गत क्या आती है, वृद्धि आती है। शरीर के विभिन्न पक्ष जो आएंगे, विभिन्न भाग, उन भागों का बढ़ना और वजनी होना जिनका मापन और अवलोकन किया जा सकता है, वो किसके अंतर्गत आएगा, वृद्धि के अंतर्गत आता है। वृद्धि जो होती है ये व्यक्ति के किसी विशिष्ट पक्ष या शारीरिक पक्ष में परिवर्तन होता है, जबकि विकास क्या होता है, व्यक्ति के संपूर्ण संगठन पक्षों में परिवर्तन। व्यक्ति का संपूर्ण संगठन जो है उसके पक्षों में परिवर्तन क्या कहलाता है, विकास कहलाता है। इसलिए विकास क्या होता है, वृद्धि से ज्यादा व्यापक होता है। वृद्धि जो होती है व्यक्ति या जीव में जीवन काल के एक निश्चित समय तक ही होती है, निश्चित समय तक ही होती है वृद्धि, आप सभी को पता है। लेकिन विकास क्या करता है, जीवन पर्यंत चलने वाली क्रमिक और प्रगतिशील श्रृंखला है। व्यक्ति का विकास निरंतर होता रहता है, आप सभी को जानते हैं। वृद्धि जो होती है ये व्यक्ति के संरचनात्मक पक्ष को दर्शाती है, जबकि विकास उसके कार्यात्मक पक्ष को दर्शाता है, और कार्य के बिना संरचना का महत्व गौण होता है। फिर इसके बाद अपन बात करते हैं जिस स्तर पर जाकर अभिवृद्धि रुक जाती है, ये शरीर के शारीरिक पक्षों को प्रकट करती है वृद्धि, और जिस स्तर पर जाकर अभिवृद्धि रुक जाती है उसे कौन सा स्तर कहते हैं, परिपक्वता स्तर कहते हैं। जिस स्तर पर जाकर अभिवृद्धि रुक जाती है उसे उसका परिपक्वता स्तर कहा जाता है। जैसे बालों का बढ़ना है, वजन का बढ़ना है, लंबाई का बढ़ना है, ये किसके अंतर्गत आते हैं, अभिवृद्धि के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए आप अभिवृद्धि की परिभाषा सोरेनसन दे रहा है, तो सोरेनसन क्या परिभाषा दे रहा है, शरीर और उसके अंगों में भार तथा आकार में होने वाले परिमाणात्मक परिवर्तन जिन्हें मापा या तोला जा सकता है अभिवृद्धि कहलाती है। सोरेनसन महोदय क्या कहते हैं कि शरीर और उसके अंगों में भार तथा आकार में जो परिमाणात्मक परिवर्तन होते हैं, जिनको अपन देख सकते हैं, माप सकते हैं, तोल सकते हैं, वो क्या कहलाते हैं, अभिवृद्धि कहलाती हैं। जैसे वजन बढ़ रहा है तो वजन कितना बढ़ रहा है, 50 है तो 50 से 55 हो गया, तो उसको अपन माप सकते हैं, तोल सकते हैं। तो शरीर और उसके अंगों में भार तथा आकार में जो परिमाणात्मक परिवर्तन होते हैं जिन्हें मापा या तोला जा सकता है, क्या कहलाते हैं, अभिवृद्धि कहलाती हैं। ये परिभाषा किसने दी है, सोरेनसन ने, कि शरीर और उसके अंगों में भार तथा आकार में होने वाले परिमाणात्मक परिवर्तन जिन्हें हम माप या तोल सकते हैं, क्या कहलाती हैं, अभिवृद्धि कहलाती हैं। और परिभाषा किसकी है, सोरेनसन की परिभाषा है। फिर फ्रैंक क्या कहता है, कोशिकीय गुणात्मक वृद्धि ही अभिवृद्धि है। फ्रैंक के अनुसार कोशिका की जो गुणात्मक वृद्धि होती है वही क्या कहलाती है? अभिवृद्धि कहलाती है। कोशिकीय गुणात्मक वृद्धि ही अभिवृद्धि है, ये किसने कहा है? फ्रैंक ने कहा है। अब इसके बाद आता है हड्डियों के आकार में वृद्धि अभिवृद्धि होती है, लेकिन निश्चित समय बाद उनमें मजबूती आ जाना क्या कहलाती है? परिपक्वता कहलाती है। हड्डियों के आकार में वृद्धि होना तो एक प्रकार से अभिवृद्धि है, लेकिन थोड़े समय बाद जब उन हड्डियों में मजबूती आ जाती है, मजबूत हो जाती है हड्डियां, तो वो क्या कहलाती है? उसकी परिपक्वता कहलाती है। अब आप देखिए विकास के बारे में। विकास के बारे में क्या है? सभी प्रकार के जो परिवर्तन होते हैं जो बालक के व्यवहार को प्रभावित करते हैं वह विकास के अंतर्गत आता है। विकास की जो सभी प्रकार के मात्रात्मक और मात्रात्मक और गुणात्मक परिवर्तन जो हो रहे थे वो किसमें हो रहे थे? संख्यात्मक और परिमाणात्मक, वो तो हो रहे थे अभिवृद्धि में। और इसमें सभी प्रकार के जो भी परिवर्तन होंगे जो कि बालक के व्यवहार को प्रभावित करेंगे वो किसमें आएंगे? विकास में आएंगे। विकास एक सतत प्रक्रिया होती है, निरंतर चलती रहती है और इसकी गति कभी धीमी होती है कभी तीव्र होती है। जैसे पहले के स्टार्टिंग के तीन वर्षों में बालक के विकास की प्रक्रिया बहुत तेज होती है और उसके बाद धीमी पड़ जाती है, लेकिन विकास की जो प्रक्रिया है ये निरंतर चलती अवश्य रहती है और व्यक्ति में कोई आकस्मिक परिवर्तन इसमें नहीं होता है। इसके बाद अपन देखते हैं विकास पूर्व अनुमेय और शाखीय होता है, ये याद रखना, ये इसमें पिछली बार क्वेश्चन आया था सत्य असत्य में से। विकास रेखीय होता है ये कहा गया था, तो इसमें असत्य कथन था, वो ध्यान रखना इसमें अंतर के बारे में। विकास पूर्वानुमेय और शाखीय होता है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, विकास की गति कभी रुकती नहीं है और विकास की विभिन्न अवस्थाओं में विकास की गति तीव्र और मंद दिखाई देती है। विकास की विभिन्न अवस्थाओं में विकास की गति तीव्र और मंद दिखाई देती है। आपको बताया था अभी कि पहले के स्टार्टिंग के तीन वर्षों में बहुत ज़्यादा तीव्र गति से विकास होगा, उसके बाद ये प्रक्रिया धीमी पड़ जाएगी, लेकिन निरंतर चलती रहती है, कभी रुकती नहीं है। फिर इसके बाद अपन बात करते हैं विकास उन्नतिशील और अवनतिशील दोनों तरह का होता है। विकास ऊपर भी जाता है इसका ग्राफ और नीचे भी जाता है, तो विकास उन्नतिशील और अवनतिशील दोनों तरह का होता है। अब आप इसकी परिभाषाएं देखिए, जैसे क्रो एंड क्रो है, तो क्रो एंड क्रो क्या कह रहा है? बालक के गर्भकाल से लेकर किशोरावस्था तक के अध्ययन को क्या कहते हैं? बाल विकास कहा जाता है। क्रो एंड क्रो क्या कह रहे हैं कि बालक के गर्भकाल, जब बालक गर्भकाल में होता है उस समय से लेकर जब तक वो जवान नहीं हो जाता उस अवस्था तक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बाल विकास कहा जाता है। ये परिभाषा किसने दी है? क्रो एंड क्रो ने। क्रो एंड क्रो ने का कहना है कि बालक जब गर्भ अवस्था में होता है, गर्भ काल में होता है, उस अवस्था से लेकर जब तक वो जवान नहीं हो जाता, किशोर नहीं हो जाता, उस अवस्था तक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बाल विकास कहा जाता है। तो ये परिभाषा किसकी है? क्रो एंड क्रो की, कि बालक के गर्भकाल से लेकर उसके किशोर होने तक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बाल विकास कहा जाता है। फिर इसके बाद आते हैं हरलोक।
हर लोग कहते हैं कि बाल विकास का अर्थ केवल शारीरिक विकास से ना होकर सामाजिक, नैतिक और संवेगात्मक तथा मानसिक विकास में होने वाले परिवर्तनों के अध्ययन से होता है। बाल विकास का अर्थ केवल शारीरिक विकास से नहीं मानना है हर लोक ने, सामाजिक, नैतिक और संवेगात्मक तथा मानसिक विकास में होने वाले परिवर्तनों के अध्ययन से इन्होंने बाल विकास का अर्थ माना है। किसने? हरलोक ने। तो याद रखना, हरलोक के अनुसार बाल विकास का अर्थ केवल शारीरिक विकास से ना होकर सामाजिक, नैतिक, संवेगात्मक और मानसिक विकास में होने वाले परिवर्तनों के अध्ययन से है। इसलिए हर लोग क्या कहते हैं, विकास लाभात्मक होता है, नियमित नहीं, और विकास जो है अभिवृद्धि तक ही सीमित नहीं है, निरंतर चलता रहता है। इसके साथ ही हर लोग का कहना है कि विकास में गर्भ में आने से लगातार मृत्यु तक मानव में परिवर्तन होते रहते हैं। ये किसने कहा है? हरलोक ने कहा है कि विकास में गर्भ में आने से लगातार मृत्यु तक मानव में परिवर्तन होते रहते हैं। स्किनर का क्या कहना है विकास के बारे में? स्किनर ने कहा है कि विकास जीव और उसके वातावरण के मध्य अंतःक्रिया का प्रतिफल है। यहाँ परिभाषा याद रखना इसकी। स्किनर का कहना है जीव और वातावरण के मध्य अंतःक्रिया का प्रतिफल ही क्या है? विकास है। अंतःक्रिया आप याद रखना, अधिगम में भी आएगी अंतःक्रिया। तो जीव और उसके वातावरण के मध्य अंतःक्रिया का प्रतिफल विकास को किसने माना है? स्किनर ने माना है। स्किनर लिखते हैं कि जीव और उसके वातावरण के बीच जो अंतःक्रिया होती है और उसका प्रतिफल ही क्या है? विकास है। फिर अपन देखते हैं अभिवृद्धि और विकास में अंतर। ये इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना, अंतर दे सकते हैं आपको चार ऑप्शन में और उनमें से एक अंतर गलत होगा तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। अभिवृद्धि और विकास में कौन-कौन से अंतर होते हैं आपको बताया था स्टार्टिंग में। शरीर के जो पक्ष होते हैं उनसे संबंधित परिवर्तन शारीरिक परिवर्तन कहलाते हैं। तो अभिवृद्धि में कौन से परिवर्तन होते हैं? शारीरिक परिवर्तन होते हैं, जबकि विकास जो है सभी प्रकार के परिवर्तनों आंतरिक तथा बहुपक्ष से संबंधित होता है। अभिवृद्धि में शारीरिक पक्ष के परिवर्तन शामिल होते हैं, जबकि विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, इसमें सभी प्रकार के परिवर्तन आएंगे, चाहे आंतरिक हो चाहे बाह्य। अब इसके बाद आता है अभिवृद्धि जो है निश्चित आयु वर्ग तक होती है, निश्चित आयु वर्ग तक अभिवृद्धि होती है, जैसे लंबाई का बढ़ना हो गया, वजन का बढ़ना हो गया, जबकि विकास जो है निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। याद रखिएगा, अभिवृद्धि निश्चित आयु वर्ग तक होती है, जबकि विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। अभिवृद्धि के परिवर्तन, अभिवृद्धि में जो परिवर्तन होते हैं वो वृद्धि सूचक होते हैं, जबकि विकास वृद्धि और ह्रास सूचक से संबंधित होते हैं। जैसे अभिवृद्धि में जो परिवर्तन होंगे, जैसे शरीर का पक्ष है, वजन का बढ़ना है, वजन का घटना है, तो क्या कहते हैं, वृद्धि सूचक होंगे, जबकि विकास जो है ये वृद्धि और ह्रास सूचक से संबंधित होगा। फिर आएगा अभिवृद्धि जन्म से पहले अर्थात गर्भावस्था से स्टार्ट होती है, जबकि विकास जो है जन्म के बाद होता है।
बालक गर्भ में है तो भी उसकी अभिवृद्धि होगी। अभिवृद्धि जन्म से पहले अर्थात गर्भावस्था से ही स्टार्ट हो जाती है, लेकिन विकास कब होता है? जन्म के बाद होता है। अभिवृद्धि मूर्त पक्ष से संबंधित होती है, जबकि विकास अमूर्त से संबंधित होता है, जिसमें मूल्यांकन पक्ष भी शामिल होता है विकास में। अभिवृद्धि कौन से पक्ष से संबंधित होती है? मूर्त पक्ष से संबंधित होती है अभिवृद्धि, और विकास किससे संबंधित होता है? अमूर्त पक्ष से, और इसमें विकास में मूल्यांकन का पक्ष भी शामिल होता है। अभिवृद्धि का मापन किया जा सकता है, लेकिन विकास का मापन नहीं किया जा सकता। इसमें केवल विकास का अनुभव मात्र किया जा सकता है। अभिवृद्धि को अपन नाप सकते हैं, कितना वजन बढ़ रहा है, कितनी लंबाई बढ़ रही है, लेकिन विकास का मापन नहीं किया जा सकता कि बालक का विकास कैसे होगा, कौन सी दिशा में जाएगा बालक का विकास, कितना जाएगा, कितना लंबा जाएगा। तो विकास को केवल अनुभव किया जा सकता है और अभिवृद्धि का मापन किया जा सकता है। अभिवृद्धि की भविष्यवाणी असंभव है। अभिवृद्धि की भविष्यवाणी असंभव है, जबकि विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है। बालक के लक्षणों को देखकर उसके विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है, उसका विकास किस प्रकार होगा। और अभिवृद्धि पर वंशानुक्रम का प्रभाव पड़ता है, जबकि विकास पर वातावरण का प्रभाव पड़ता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखना। अभिवृद्धि पर तो वंशानुक्रम का प्रभाव पड़ता है, जबकि विकास पर किसका प्रभाव पड़ता है? वातावरण का प्रभाव पड़ता है। अभिवृद्धि वंशानुक्रम से प्रभावित होती है, जबकि विकास वातावरण से प्रभावित होता है। फिर इसके बाद आएगा अगला पॉइंट है, अभिवृद्धि का क्षेत्र जो होता है लिमिटेड होता है, संकुचित होता है दायरा, जबकि विकास का क्षेत्र क्या होता है? व्यापक होता है। अभिवृद्धि में परिमाणात्मक और संख्यात्मक परिवर्तन आते हैं, जबकि विकास में गुणात्मक और मात्रात्मक परिवर्तन होते हैं। याद रखिएगा, परिमाणात्मक और संख्यात्मक परिवर्तन तो अभिवृद्धि में होते हैं, अभिवृद्धि में, जबकि विकास में गुणात्मक और मात्रात्मक परिवर्तन होते हैं। अभिवृद्धि का कोई निश्चित क्रम नहीं होता है, जबकि विकास का एक निश्चित क्रम होता है। याद रखिएगा, अभिवृद्धि का कोई निश्चित क्रम नहीं होता है, जबकि विकास का निश्चित क्रम होता है। फिर इसके बाद आप पर देखिए, अभिवृद्धि और विकास के नियम क्या-क्या होते हैं। निरंतरता का सिद्धांत आपको बताया था। अभिवृद्धि कहाँ पर जाकर रुक जाती है? उसके परिपक्व स्तर पर जाकर अभिवृद्धि रुक जाती है। जैसे हड्डियां हैं तो हड्डियों का वृद्धि होगी, लेकिन कुछ समय बाद जब हड्डियां मजबूत हो जाएगी तो वो परिपक्वता स्तर कहलाता है। तो अभिवृद्धि क्या है? परिपक्वता स्तर पर जाकर रुक जाती है अभिवृद्धि, जबकि विकास जो है निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। परस्पर संबंधता का सिद्धांत, एक विकास जो है वो दूसरे विकास से परस्पर संबंधित होता है। जैसे अगर किसी का शारीरिक विकास अच्छा हुआ है तो उसका मानसिक विकास भी अच्छा होगा। तो ये कौन सा सिद्धांत कहलाएगा? परस्पर संबंधता का सिद्धांत। फिर आएगा समान प्रतिमान का सिद्धांत। एक ही प्रजाति के सभी जीवों में विकास की दृष्टि से समानता होती है। एक ही प्रजाति के जो जीव हैं वो विकास की दृष्टि से समान विकास होता है उनका, समान प्रतिमान के सिद्धांत के अकॉर्डिंग। फिर आता है एकीकरण का सिद्धांत। बालक अंगों का समायोजन करना सीखता है एकीकरण के सिद्धांत के अंतर्गत। फिर इसके बाद आएगा विकास क्रम का सिद्धांत। विकास का एक निश्चित क्रम होता है, जैसे एक साथ अंगों का बढ़ना।
विकास का एक निश्चित क्रम होता है, जैसे एक साथ शरीर के अंगों का बढ़ना। फिर आएगा सामान्य से विशिष्ट क्रियाओं का सिद्धांत। बालक पहले सामान्य क्रियाएं सीखता है, बाद में वही जो अनुक्रियाएं होती हैं उसकी विशिष्टता में बदल जाती हैं। फिर आएगा व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत। प्रत्येक बालक जो होता है दूसरे बालक से व्यक्तिगत रूप से भिन्न होता है, उसकी अपनी अपनी खुद की विशेषताएं होती हैं और विकास की अलग-अलग अवस्थाओं में विकास की गति अलग-अलग होती है। फिर आता है विकास की दिशा का नियम। बालक का विकास कैसे होता है? सिर से पैर की तरफ, अर्थात सिरोपुच्छीय होता है, अर्थात केंद्र से परिधि की ओर होता है। पहले सिर का विकास होता है, उसके बाद पैर की ओर विकास होता है और इस अवस्था को क्या कहते हैं? सिफेलाकॉडल अवस्था कहते हैं। सिर से पैर की ओर विकास को, केंद्र से परिधि की ओर विकास को क्या कहते हैं? सिफेलाकॉडल अवस्था कहते हैं। पहले सिर से पांव की ओर विकास होता है, विकास शीर्ष भाग से आरंभ होकर पैर की ओर जाता है। अर्थात जैसे उदाहरण के रूप में देखते हैं तो भ्रूण का जो सिर होता है, सिर भाग उसके पैरों से पहले विकसित होता है और जन्म के बाद भी सिर भाग शरीर के नीचे के भाग से पहले विकास करता है। इसके बाद अपन देखते हैं विकास की विभिन्न अवस्थाएं। यहाँ से अपना मेन पॉइंट स्टार्ट होता है। विकास की विभिन्न अवस्थाएं कौन-कौन सी होती हैं आप सभी को पता है। पहले आती है शैशवावस्था, फिर आएगी बाल्यावस्था और फिर आएगी किशोरावस्था। इसको अपन इसके जो भी मनोवैज्ञानिकों के बारे में मनोवैज्ञानिकों के मत हैं अपन फनी वेज में याद करेंगे ताकि आपको याद रहे। तो स्टार्ट करते हैं। विकास की विभिन्न अवस्थाओं में आती है शैशवावस्था। और आप सभी को पता है शैशवावस्था का काल क्या होता है? जन्म से लेकर छः वर्ष, जीरो से छः वर्ष तक शैशवावस्था का काल होता है। और इसमें आप ये याद रखिएगा पूर्व शैशवावस्था क्या कहलाती है? शैशवावस्था, पूर्व शैशवावस्था जीरो से तीन वर्ष तक होती है और उत्तर शैशवावस्था होती है तीन से छः वर्ष। पूर्व शैशवावस्था तो होती है जीरो से तीन वर्ष और उत्तर शैशवावस्था होती है तीन से छः वर्ष। आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आप उसका उदाहरण देना, कमेंट में आंसर देना। वय संधि काल कौन सी अवस्था को कहा जाता है? वय संधि काल कौन सी अवस्था को कहा जाता है? शैशवावस्था को, बाल्यावस्था को या किशोरावस्था को? तो आप कमेंट में उत्तर जरूर टाइप करिएगा। वय संधि काल कौन सी अवस्था को कहा जाता है? तो ये हो गई आपकी पूर्व शैशवावस्था जीरो से तीन वर्ष और उत्तर शैशवावस्था तीन से छह वर्ष। अब इसके बारे में मनोवैज्ञानिकों के मत आते हैं। शैशवावस्था से संबंधित मनोवैज्ञानिकों के मत। पहला मनोवैज्ञानिक है न्यूमैन। न्यूमैन क्या कहता है? पांच वर्ष तक की अवस्था शरीर तथा मस्तिष्क के लिए बड़ी ग्रहणशील रहती है। ये किसका कहना है? न्यूमैन का। न्यूमैन कह रहे हैं कि पांच वर्ष तक की अवस्था शरीर तथा मस्तिष्क के लिए बड़ी ग्रहणशील रहती है। तो न्यूमैन का अगर हिंदी में ट्रांसलेट करें तो क्या होता है? नया आदमी। तो नया आदमी का जो शरीर तथा मस्तिष्क के कौन सी आयु तक मस्त रहता है? तो पांच साल तक की अवस्था तक नए आदमी का शरीर और मस्तिष्क मस्त रहता है। याद रखना आप इसको नॉर्मल फनी वेज में कि नया आदमी का मस्तिष्क और शरीर कौन सी आयु तक मस्त रहता है? पांच साल तक नए आदमी का शरीर और मस्तिष्क बड़ा मस्त रहता है और उसके बाद धीरे-धीरे वो खराब होने लग जाता है। तो नया आदमी क्या कह रहा है कि पांच साल तक शरीर तथा मस्तिष्क अच्छा रहता है उसका। तो याद रखना, पाँच साल तक की अवस्था शरीर तथा मस्तिष्क के लिए बड़ी ग्रहणशील रहती हैं। तो नए आदमी का शरीर तथा मस्तिष्क कितने साल तक के लिए अच्छा रहेगा? पाँच साल तक के लिए अच्छा रहेगा। तो नए आदमी क्या कहना क्या है कि पाँच साल तक की अवस्था शरीर तथा मस्तिष्क के लिए बड़ी ग्रहणशील रहती है। तो आप इसको याद रखना कि नया आदमी का शरीर तथा मस्तिष्क कितने साल तक अच्छा रहता है? पाँच साल तक। तो पाँच साल तक की अवस्था शरीर तथा मस्तिष्क के लिए बड़ी ग्रहणशील रहती है। क्या किसका कहना है ये? नए आदमी का, न्यू मैन का कहना है। फिर इसके बाद आता है थोर्नडाइक। थोर्नडाइक क्या कहता है? तीन से छह वर्ष तक के बालक प्राय अर्ध स्वप्नों की दिशा में रहते हैं। तीन से छह साल तक के बालक प्राय अर्ध स्वप्नों की दिशा में रहते हैं। इसको आप कैसे याद रखोगे? तीन से छह साल तक के जो बालक हैं वो सपने बहुत ज़्यादा देखते हैं और उनको सपनों से जगाने के लिए क्या बजाया जाएगा? हॉर्न बजाया जाएगा। हॉर्न कौन बजाएगा? थोरण बजाएगा। जब तीन से छह साल तक के बालकों के बीच में थोरण हॉर्न बजाएगा तो वो सपनों से जाग जाएंगे। तो आप याद रखना, थोर्नडाइक जब हॉर्न बजाएगा तो तीन से छह साल तक के बालक जो हैं वो अर्ध सपनों से जाग जाएंगे। तो थोर्नडाइक का क्या कहना है? तीन से छह साल तक का जो बालक है वो प्राय अर्ध सपनों की दिशा में रहता है और अपने सपनों से जगाने के लिए थोरण क्या बजाएगा? हॉर्न बजाएगा। जब थोरण तीन से छह साल के बालकों के बीच में जाके हॉर्न बजाएगा तो वो अपने अर्ध सपनों से जाग जाएंगे। तो याद रखिएगा, हॉर्न कौन बजाएगा? थोरण बजाएगा। तीन से छह साल के बालकों के बीच में जाके जब थोरण हॉर्न बजाएगा तो वो बालक जो है अर्ध सपनों की दिशा से बाहर आएंगे। तो थोर्नडाइक का क्या कहना है? तीन से छह साल तक के बालक प्राय अर्ध सपनों की दिशा में रहते हैं। फिर इसके बाद आता है ब्रिजेश। ब्रिजेश जो है आपको पता है ब्रिजेश कौन सी पहले पेंट आती थी, ब्रिजेश पतली पतली पेंट आती थी। तो ब्रिजेश का जो पेंट था वो कौन सी उम्र के बच्चे पहन सकते थे? दो वर्ष की आयु के बच्चे पहन सकते थे। और कौन सा बच्चा उसको पहनता था जिसका नाम था संवेग। तो दो साल का जो बच्चा था संवेग, वो ब्रिजेश पेंट पहनता था और उसमें सभी प्रकार का विकास हो जाता था। तो ब्रिजेश क्या कहना है ब्रिजेश का कि दो वर्ष के आयु तक का जो बालक है उसमें सभी संवेगों का विकास हो जाता है। तो ब्रिजेश पेंट से आप याद रखिएगा कि ब्रिजेश पेंट कौन पहन सकता है? दो वर्ष का बालक, और वो बालक का नाम क्या है? संवेग। जो संवेग जब दो वर्ष का बालक जो संवेग है वो अगर ब्रिजेश पेंट पहनेगा तो उसमें सभी प्रकार के संवेगों का विकास हो जाएगा। तो ब्रिजेश का क्या कहना है कि दो वर्ष की आयु तक का बालक में प्राय सभी संवेगों का विकास हो जाता है। और ब्रिजेश पेंट कौन पहनता है? दो वर्ष का बालक। तो दो वर्ष की आयु तक के बालकों में सभी संवेगों का विकास कौन कर रहा है? यहाँ पर ब्रिजेश कर रहा है। और नए आदमी का शरीर तथा मस्तिष्क कितने साल तक के लिए मस्त रहते हैं? पांच साल तक के लिए मस्त रहते हैं। आपको पता है पांच साल तक की अवस्था नए आदमी के शरीर तथा मस्तिष्क के लिए बड़ी ग्रहणशील रहती है।
हॉर्न कौन बजाएगा? थोरण बजाएगा। कितने साल के बच्चों के बीच में? तीन से छह साल के बालकों के बीच में जब थोरण जाके हॉर्न बजाएगा तब वो बालक क्या करेंगे? अपने अर्ध सपनों की दिशा से बाहर निकलेंगे। और ब्रिजेश पेंट कौन पहनता है? दो साल तक का बालक पहनता है, संवेग नाम का बालक ब्रिजेश पेंट पहनता है, दो साल का है संवेग, जिसमें सभी प्रकार के विकास हो जाएगा। फिर आता है फ्रायड। फ्रायड कह रहा है कि बालक को जो कुछ बनना होता है वो प्रारंभ के चार पांच वर्षों में ही बन जाता है। फ्रायड का कहना है कि बालक को जो कुछ बनना होता है वो प्रारंभ के चार पांच वर्षों में ही बन जाता है और काम प्रवृत्ति का विकास जो है वो शैशवावस्था में भी होता है। ये फ्रायड का कहना याद रखिएगा कि काम प्रवृत्ति का विकास शैशवावस्था में भी होता है। ये कौन से मनोवैज्ञानिक का कहना है? तो फ्रायड का कहना है। और बालक को जो कुछ बनना होता है प्रारंभ के चार पांच वर्षों में बन जाता है, ये किसका कहना है? फ्रायड का कहना है। फ्रायड कह रहा है कि अगर आप स्टार्टिंग में अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद अगर चार पाँच साल मेहनत करोगे तो उसमें आप अच्छे आदमी बन जाओगे। तो फ्रायड का क्या कहना है कि आप अगर चार पाँच साल तक मेहनत करोगे स्टार्टिंग में, जब आप पढ़ाई करने के बाद, पढ़ाई खत्म करने के बाद अपनी जॉब के लिए चार पाँच साल तक मेहनत करोगे तो आप जो कुछ भी बनोगे चार पाँच साल के अंदर ही बन जाओगे। तो किसका कहना है? फ्रायड का कहना है कि अगर आपको कुछ बनना है तो आप पढ़ाई खत्म करने के बाद कंपटीशन के जरिए प्रारंभ के चार पाँच वर्षों में ही उच्च पद पर पहुंच सकते हो। तो बालक को जो कुछ बनना होता है वो प्रारंभ के चार पाँच वर्षों में ही बन जाता है। किसने कहा है? फ्रायड ने कहा है। फ्रायड महोदय कहता है कि अगर आप पढ़ाई करोगे चार पाँच सालों में आप उच्च पद पर पहुंच सकते हो। तो आपको जो कुछ बनना है वो प्रारंभ के चार पाँच साल में ही आप बन सकते हो। किसका कहना है? फ्रायड का कहना है। बालक को जो कुछ बनना होता है वो प्रारंभ के चार पाँच वर्षों में ही बन जाता है। किसने कहा है? फ्रायड ने। और काम प्रवृत्ति का विकास शैशवावस्था में भी होता है। किसके अकॉर्डिंग? फ्रायड के अकॉर्डिंग। अब आते हैं एडलर महोदय। एडलर जो है ये एक ज्योतिषी हैं। जब आप जन्म ले रहे थे तब ये वहां पर मौजूद था एडलर, ये एक प्रकार का ज्योतिषी है। जैसे ही आपने जन्म लिया इसने आपको कहा कि जन्म के बाद ही इसने आपको कह दिया कि, कि आपका जीवन में क्या स्थान होगा, आप टीचर बनोगे। या आपको किसने कहा था? एडलर ने। जब आप जन्म ले रहे थे तब ये वहां पर उपस्थित था ज्योतिषी और इसने भविष्यवाणी की कि जन्म के कुछ समय बाद ही इसने आपको कह दिया कि आपका जीवन में क्या स्थान होगा, आप कौन सी जॉब करोगे, आप टीचर बनोगे। तो याद रखिएगा कि जन्म के कुछ समय बाद ही निश्चित हो जाता है कि बालक का जीवन में क्या स्थान होगा। तो एडलर एक प्रकार का ज्योतिषी था जो आपके जन्म के समय वहां उपस्थित था और इसने आपके जन्म लेते ही आपको कह दिया कि आपका जीवन में क्या स्थान होगा और आप टीचर बनोगे। किसने कहा था? एडलर ने। तो एडलर क्या है? एक प्रकार का ज्योतिषी है जिसने आपके बारे में भविष्यवाणी की थी कि आपका जीवन में क्या स्थान होगा। जन्म लेते ही आपके बारे में इसने बता दिया था कि आपका जीवन में क्या स्थान होने वाला है, आप क्या बनोगे, टीचर बनोगे। किसने कहा था? एडलर ने। तो आप याद रखिएगा एडलर ने क्या कहा कि जन्म के समय ही कुछ समय बाद ही निश्चित हो जाता है कि बालक का जीवन में क्या स्थान होगा।
फिर आते हैं Crow and Crow. Crow and Crow क्या कह रहे हैं कि 20वीं शताब्दी जो है ये बालक से पहले की शताब्दी है। 20वीं शताब्दी बालक से पहले की शताब्दी है। क्रो को अपन क्या कहते हैं हिंदी में? कौवा। 20वीं शताब्दी में क्या है? कौवे ही कौवे हैं। 20वीं शताब्दी में क्या है? कौवे ही कौवे हैं। तो 20वीं शताब्दी जो है बालक से पहले की शताब्दी है और 20वीं शताब्दी में क्या पाए जाते हैं? कौवे या कागले पाए जाते हैं। तो आप याद रखना, 20वीं शताब्दी में किसकी शताब्दी है? कागलों की शताब्दी है, क्रो एंड कौवों की। तो 20वीं शताब्दी में क्या है? कौवे ही कौवे पाए जाते हैं और ये बालक से पहले की शताब्दी है। 20वीं शताब्दी में क्या है? कौवे, और ये 20वीं शताब्दी जो है बालक से पहले की शताब्दी है। तो याद रखिएगा, 20वीं शताब्दी किसकी है? बालक पूर्व की शताब्दी है और इस 20वीं शताब्दी में क्या पाए जाते हैं? कौवे पाए जाते हैं। फिर इसके बाद आते हैं वाटसन। वाटसन क्या कहते हैं? वाटसन की दो बेटियां हैं, सीमा और तीव्रता। याद रखिएगा, वाटसन की दो बेटियां हैं, सीमा और तीव्रता। और इन सीमा और तीव्रता जो दो बेटियां हैं, इनके सीखने की जो गति है वो बहुत अधिकतम है। वाटसन की दो बेटियां हैं, सीमा और तीव्रता, और इनकी सीखने की गति जो है वो बहुत तेज है, बहुत तीव्र है सीमा और तीव्रता की सीखने की गति। तो वाटसन क्या कहते हैं? शैशवावस्था में सीखने की सीमा और तीव्रता अन्य अवस्थाओं से अधिकतम होती हैं। तो याद रखना, शैशवावस्था में सीखने की सीमा और तीव्रता अन्य अवस्थाओं से अधिकतम होती हैं। ये किसने कहा है? वाटसन ने। वाटसन की दो बेटियां कौन कौन सी हैं? सीमा और तीव्रता, जो कि अभी छोटी हैं और लेकिन छोटी होने के बावजूद भी उनमें सीखने की गति कितनी है? बहुत अधिकतम है। तो वाटसन क्या कहता है कि सीमा और तीव्रता शैशवावस्था में सीखने की सीमा और तीव्रता अन्य अवस्थाओं से अधिकतम होती है। तो याद रखिएगा, सीमा और तीव्रता किसकी बेटियां हैं? वाटसन की। और सीमा और तीव्रता में क्या अधिक है? सीखने की तीव्रता अधिकतम है। तो याद रखना, शैशवावस्था में सीखने की सीमा और तीव्रता अन्य अवस्थाओं से अधिकतम होती है। किसका कहना है? वाटसन का कहना है। फिर आता है गुड इनफ। गुड इनफ का हिंदी में मतलब क्या होता है? बहुत हो गया, बहुत ज़्यादा अच्छा है। गुड का मतलब तो होता है अच्छा, इनफ का मतलब हो गया, खूब हो गया। तो व्यक्ति का जितना मानसिक विकास होता है उसका आधा तीन वर्ष की आयु तक हो जाता है। गुड इनफ कहता है जितना मानसिक विकास होना था वो उसका आधा तीन वर्ष की आयु तक ही हो गया, तो बहुत अच्छा हुआ। गुड इनफ का मतलब है बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा हो गया। तो व्यक्ति का जितना मानसिक विकास होता है उसका आधा कब हो जाता है? तीन वर्ष की आयु तक ही हो जाता है। गुड इनफ का मतलब क्या है? बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया। तो जितना मानसिक विकास होना होता है ना आदमी का, उसका आधा कब हो जाता है? तीन वर्ष तक की आयु में ही बहुत ज़्यादा हो जाता है मानसिक विकास। तो याद रखिएगा, गुड इनफ का क्या कहना है, व्यक्ति का जितना भी मेंटल विकास होगा, मानसिक विकास होगा, उसका आधा तीन वर्ष की आयु तक हो जाएगा। फिर इसके बाद आते हैं वैलेंटाइन। वैलेंटाइन डे के आप जानते हैं वैलेंटाइन डे के बारे में। तो शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल होता है, किसने कहा है? वैलेंटाइन ने। और प्रपोज करने का आदर्श दिन कब होता है? वैलेंटाइन डे। आप सभी को पता है वैलेंटाइन डे के दिन प्रपोज डे मनाया जाता है। तो वैलेंटाइन डे के अनुसार क्या है, शैशवावस्था जो है सीखने का आदर्श काल होता है। तो प्रपोज करने का आदर्श दिन होता है वैलेंटाइन डे, और सीखने का आदर्श दिन या काल होता है क्या होता है? शैशवावस्था होता है। सीखने का आदर्श काल या आदर्श दिन कौन होता है? शैशवावस्था होती है। किसका कहना है? वैलेंटाइन डे का कहना है। तो याद रखना, सीखने का आदर्श काल किसका है? वैलेंटाइन डे के अनुसार शैशवावस्था जो है सीखने का आदर्श काल होता है। यह आपकी परिभाषा होगी। नया आदमी ने क्या कहा था? नया आदमी का शरीर और मस्तिष्क कितने साल तक मस्त रहता है? पांच साल तक। हॉर्न कौन बजाएगा? थोरण बजाएगा, तभी जाके बच्चे तीन से छह साल के जो हैं वो अपने सपनों से बाहर निकलेंगे। ब्रिजेश पेंट कौन पहन रहा है? दो साल का बच्चा, और उसका नाम क्या है? संवेग। जब वो ब्रिजेश पेंट पहनेगा दो साल का बच्चा संवेग, तब उसमें सभी प्रकार के संवेगों का विकास हो जाएगा। और फ्रायड क्या कर रहा है आपको कि अगर आप स्टार्टिंग में चार पाँच साल तक मेहनत करोगे तो आपको जो कुछ बनना होगा वो प्रारंभ के चार पाँच वर्षों में ही बन जाओगे। और एडलर कौन है? ज्योतिषी है एक प्रकार का। जब आपने जन्म लिया था तब वहां पर मौजूद था ये, और उसने क्या कहा आपके जन्म लेते ही कि आपका जीवन में क्या स्थान होगा, ये निश्चित एडलर ने कर लिया था कि आप क्या बनोगे, टीचर बनोगे। तो जन्म के कुछ समय बाद ही एडलर ने निश्चित कर लिया था कि आपका जीवन में क्या स्थान होगा। कौवे कौन सी शताब्दी में पाए जाते हैं? बीसवीं शताब्दी में कौवे पाए जाते हैं। बीसवीं शताब्दी बालक पूर्व की शताब्दी है, तो किस किस किसने कहा था? क्रो एंड क्रो ने। वाटसन की बेटियां का क्या नाम था? सीमा और तीव्रता। बहुत छोटी बेटियां हैं ये, अभी शैशवावस्था में है, तो सीमा और तीव्रता में क्या अधिकतम है? सीखने की शक्ति अधिक है सीमा और तीव्रता में। तो किसने कहा था? वाटसन ने कहा था। फिर इसके बाद आया था गुड इनफ ने। गुड इनफ का मतलब बहुत ज़्यादा हो गया मानसिक विकास, तो मानसिक विकास जितना व्यक्ति का होना होता है उसका आधा तीन साल तक की आयु तक ही हो जाता है। किसने कहा था? गुड इनफ ने। और वैलेंटाइन के अनुसार क्या है? शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है। तो वैलेंटाइन डे के दिन क्या होता है? प्रपोज डे। प्रपोज कब करते हैं? वैलेंटाइन डे के दिन करते हैं। और सीखने का आदर्श दिन कब होता है? वैलेंटाइन डे, शैशवावस्था। तो याद रखना शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है। किसने कहा है? वैलेंटाइन के अनुसार शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल होता है। अब अपन देखते हैं शैशवावस्था के उपनाम क्या है। जीवन की पहली महत्वपूर्ण अवस्था है शैशवावस्था, और यह जीवन का महत्वपूर्ण काल है शैशवावस्था। जीवन की आधारशिला, आधार काल भी शैशवावस्था को कहा जाता है। इसी को आधार मानकर व्यक्ति का विकास निश्चित होता है। भावी जीवन, आने वाले जीवन की आधारशिला भी है शैशवावस्था। अतार्किक चिंतन की अवस्था, बालक में कोई भी तार्किक करने, तर्क करने की, चिंतन करने की शक्ति नहीं होती, बिना विचारे अपना सोच चिंतन करता है वो अतार्किक चिंतन, किसी प्रकार का कोई चिंतन नहीं होता। फिर आता है अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था, बालक दूसरे को देख के नकल करता है, अनुकरण द्वारा सीखता है, तो अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था है शैशवावस्था। और सीखने का आदर्श काल किसने कहा था? आपको भी बताया, वैलेंटाइन के अनुसार सीखने का आदर्श काल क्या है? शैशवावस्था होती है। फिर इसके बाद आता है शैशवावस्था की विशेषताएं क्या क्या होती हैं। शारीरिक और मानसिक विकास में तीव्रता पाई जाती है शैशवावस्था में। वाटसन की बेटियों का क्या नाम था? सीमा और तीव्रता, याद रखिएगा। जिज्ञासा प्रवृत्ति में प्रबलता होती है शैशवावस्था में। बच्चा जो होता है शैशवावस्था में वो दूसरों पर आश्रित होता है, सीमित मात्रा में कल्पना करता है शैशवावस्था में बच्चा। और यह याद रखना, ये अनैतिकता का भाव होता है, अर्थात नैतिकता नहीं होती है शैशवावस्था में बालक में। ध्यान रखना, सत्य असत्य में से पूछा गया है क्वेश्चन REET में ही, याद रखना कि शैशवावस्था में जो छोटा बालक होता है उसमें किसी प्रकार की नैतिकता नहीं होती है, अनैतिकता का भाव होता है। फिर इसके बाद आता है शिशु न तो सामाजिक होता है नहीं असामाजिक, बल्कि वह तो समाज निरपेक्ष होता है। बच्चा अगर छोटा है, शिशु है, तो न तो वो सामाजिक होता है नहीं असामाजिक, बल्कि वो समाज निरपेक्ष होता है। और वो हर्ष और विषाद नामक समय की उत्पत्ति होती है शैशवावस्था में। याद रखिएगा, हर्ष और विषाद नामक समय की उत्पत्ति होती है शैशवावस्था में। जो बच्चा छोटा होता है स्वार्थी और आत्मकेंद्रित होता है। अगर वो खिलौने से खेल रहा है, आप खिलौना ले लोगे तो वो रोने लग जाएगा और खिलौना लेकर ही मानेगा। स्वार्थी और आत्मकेंद्रित होता है। संग्रह की प्रवृत्ति का विकास होता है शैशवावस्था में। बच्चा खिलौनों का संग्रह करता है। संग्रह की प्रवृत्ति का विकास कब होता है? शैशवावस्था में। मानसिक अस्थिरता होती है, मानसिक रूप से अस्थिर होता है शैशवावस्था में बालक। मूल प्रवृत्ति पर आधारित व्यवहार करता है शैशवावस्था में बालक। काम प्रवृत्ति की तीव्रता होती है शैशवावस्था में, याद रखिएगा। संवेगात्मक रूप से अस्थिर होता है बालक शैशवावस्था में, संवेगात्मक रूप से अस्थिर होता है। अनुकरण की प्रवृत्ति होती है, अर्थात दोहराने की प्रवृत्ति होती है, दूसरों को देखकर नकल करता है। सामाजिकता का अभाव होता है शैशवावस्था में, शिशु में किसी प्रकार का सामाजिकता का विकास नहीं होता है शैशवावस्था में, तो याद रखिएगा। नैतिकता नहीं होती है शैशवावस्था में, सामाजिकता का भी अभाव होता है, अनुकरण की प्रवृत्ति होती है, काम प्रवृत्ति की तीव्रता होती है, मूल प्रवृत्ति पर आधारित व्यवहार करता है शैशवावस्था में, संग्रह की प्रवृत्ति होती है और हर्ष और विषाद नामक समय की उत्पत्ति होती है। फिर इसके बाद अपन देखते हैं शैशवावस्था में शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और सामाजिक विकास। शैशवावस्था में जो विकास है कौन कौन से हैं याद रखिएगा, शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और सामाजिक, चार प्रकार के विकास हैं। मानव विकास को क्षेत्रों में बांटा जाता है, ये क्वेश्चन आ चुका है, याद रखिएगा। मानव विकास को क्षेत्रों में बांटा जाता है, वे क्षेत्र हैं। तो आपके सामने चार ऑप्शन आएंगे, ध्यान रखना कौन कौन से ऑप्शन इसमें आंसर है। शारीरिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, संवेगात्मक विकास और सामाजिक विकास। शैशवावस्था में जन्म के समय लड़कों की लंबाई जो है लड़कियों से एक सेंटीमीटर अधिक होती है, याद रखिएगा। जन्म के समय लड़कों की लंबाई जो है लड़कियों से एक सेंटीमीटर अधिक होती है। जन्म के समय शिशु का भार जो होता है वो सात से आठ पाउंड होता है। जन्म के समय शिशु का भार सात से आठ पाउंड होता है। जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार 350 ग्राम होता है, जो 6 वर्ष की आयु में तो 1260 ग्राम का हो जाता है और वयस्क होने पर संपूर्ण आकार 1350 ग्राम का कर लेता है। जब जन्म होगा तो उस समय तो 350 ग्राम होगा, जब 6 साल का हो जाएगा तो वो 1260 ग्राम का हो जाएगा और अगर वयस्क होना हो जाएगा तब वो उसका 1350 ग्राम का हो जाएगा। शैशवावस्था में दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है? 20 होती है, याद रखना। शैशवावस्था में दूध के दांतों की संख्या 20 होती है और हड्डियों की संख्या 270 होती है शैशवावस्था में, जो वयस्क होने पर 206 रह जाती हैं। जन्म के समय शिशु की धड़कन की दर जो है 140 प्रति मिनट होती है। अभी तो नॉर्मल जो व्यक्ति है उसकी बहत्तर प्रति मिनट हो जाती है, लेकिन जन्म के समय शिशु की धड़कन की दर 140 प्रति मिनट होती है।
जन्म के समय मांसपेशियों का भार जो है वो संपूर्ण शरीर के भाग का 21% होता है। जन्म के समय जो मांसपेशियों का भार होता है वो संपूर्ण शरीर के भाग का 21% होता है। जन्म के समय शिशु में कोई संवेग नहीं होता, आप याद रखिएगा। जन्म के समय शिशु में कोई संवेग नहीं होता, बल्कि वह रोता किस कारण है? भूख लगने पर वो रोता है। तो आपसे पूछ लिया जाए कि जन्म के समय शिशु में कौन सा संवेग होता है, तो कोई नहीं होता है, और वो रोता किस लिए है? भूख लगने पर रोता है। शैशवावस्था में मानसिक विकास का प्रमुख साधन क्या होती है? ज्ञानेंद्रियां होती हैं, याद रखना। शैशवावस्था में मानसिक विकास का प्रमुख साधन ज्ञानेंद्रियां होती हैं। दो माह के बाद बालक में कौन से समय की उत्पत्ति होती है? शिशु में आनंद समय की उत्पत्ति होती है। दो महीने के बाद शिशु जो होता है उसमें आनंद समय की उत्पत्ति होती है। दो वर्ष के बालक, दो वर्ष के बाद बालक में प्रेम, क्रोध, आनंद और भय, ये चार संवेग मूल रूप से पाए जाते हैं। आप नोट डाउन कर लीजिएगा। दो वर्ष के बाद जो है बालक में प्रेम, क्रोध, आनंद और भय, ये चार संवेग मूल रूप से पाए जाते हैं। और पांच वर्ष के बाद बालक में संवेगों का नियंत्रण बढ़ जाता है। संवेगात्मक रूप से अस्थिर होता है शैशवावस्था में बालक, याद रखिएगा। और पांच वर्ष के बाद जो है बालक में संवेगों का नियंत्रण बढ़ जाता है। फिर इसके बाद आता है विद्यालय जाने से पहले बालक शिशु आत्मकेंद्रित होता है। विद्यालय जाने से पहले शिशु आत्मकेंद्रित होता है और जन्म लेते ही शिशु उत्तेजना के कारण रोता है और रोना जो है उसकी श्वसन क्रिया प्रारंभ करने में सहायक होता है। जन्म लेता है जब शिशु तो वो उत्तेजना के कारण रोता है, भूख लगने के कारण रोता है और रोना जो है वो उसकी श्वसन क्रिया को प्रारंभ करने में सहायक होता है। और वाटसन के अनुसार दो वर्ष के बालक जो हैं उनमें भय, प्रेम और स्नेह तीन संवेग पाए जाते हैं। वाटसन के अनुसार दो वर्ष के बालक में भय, प्रेम और स्नेह ये तीन प्रकार के संवेग पाए जाते हैं। और शैशवावस्था के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? मॉन्टेसरी पद्धति है, जो कि तीन से छह साल के बालकों के लिए होती है। शैशवावस्था के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? मॉन्टेसरी पद्धति। और इसके प्रतिपादक कौन है? मारिया मॉन्टेसरी, जो कि तीन से छह साल के बालकों के लिए पाई जाती है। ये शिक्षण विधि होती है तीन से छह साल के बालकों के लिए शैशवावस्था में। और मॉन्टेसरी और किंडरगार्टन विधि किस पद्धति पर आधारित है? खेल पद्धति पर आधारित है। यह आपका आज का हो गया शैशवावस्था का टॉपिक कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपके लाइक करने से ही ये वीडियो आगे जाता है बच्चों के पास, तो आप इसको लाइक जरूर करना अगर आपको पसंद आया है तो। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।